हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल BIOLOGY MENTOR में। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए और हर वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। एनसीईआरटी बायोलॉजी हिंदी मीडियम कक्षा बारह के पहले अध्याय जीव में जनन इस विषय में हम लोग अध्ययन कर रहे हैं। पिछले तीन भाग अगर आपने नहीं देखे हैं तो उनको देखने के लिए आप हमारे चैनल में वीडियो या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आज भाग चार का हम लोग अध्ययन करेंगे, तो आइए शुरुआत करते हैं। आज का जो पहला टॉपिक है वो है जीवों में लैंगिकता। लिंग के आधार पर जीव दो तरह से हो सकते हैं, एक नर होता, होता है और दूसरा मादा हो सकता है। अर्थात जीवों की वह क्षमता, जीवों की वह क्षमता जिसके द्वारा या तो वह नर अथवा मादा युग्मक का अपने शरीर में निर्माण कर सकता है या दोनों ही युग्मकों का, नर और मादा युग्मक का निर्माण अपने शरीर में कर सकता है, तो जीव की यह क्षमता लैंगिकता कहलाती है। दोबारा से आप समझिए, कोई भी जीवधारी यदि नर अथवा मादा युग्मक का निर्माण शरीर में कर रहा है या नर और मादा दोनों ही युग्मकों का शरीर में निर्माण कर रहा है तो उस जीव की क्षमता को लैंगिकता कहते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। अब जंतुओं में लैंगिकता, जंतुओं में लैंगिकता अर्थात सेक्सुअलिटी इन एनिमल्स। लैंगिकता के आधार पर जंतु दो प्रकार के हो सकते हैं। नंबर पहला एकलिंगी जीव, जिसे हम unisexual organisms कहते हैं। जैसे कि नाम से आप समझ सकते हैं, एक मतलब सिंगल और लिंगी मीन्स या तो वो नर होगा या मादा, अर्थात और इसको हम यूनिसेक्सुअल भी कह सकते हैं। यूनिसेक्सुअल ऑर्गेनिजम्स मीन्स यूनि मतलब सिंगल और सेक्सुअल मीन्स जो उसका सेक्स पार्ट होता है केवल एक प्रेजेंट होता है। अर्थात ये वे जीव होते हैं जिनके शरीर में केवल एक प्रकार का जनन अंग पाया जाएगा, या तो नर जनन अंग पाया जाएगा या मादा जनन अंग पाया जाएगा। इसकी वजह से वो केवल एक ही प्रकार के युग्मक पैदा कर सकते हैं, या वो अगर नर हैं तो नर युग्मक अर्थात मेल गेमेट बनाएंगे, अगर वो फीमेल हैं तो फीमेल गेमेट बनाएंगे। इस तरह से ऐसे जीव जिनके शरीर में केवल एक प्रकार के जनन अंग पाए जाते हैं, नर अथवा मादा, और जिसकी वजह से वो एक ही प्रकार का युग्मक नर अथवा मादा को पैदा कर सकते हैं, उन्हें हम एकलिंगी जीव कहते हैं। तो इसके बहुत सारे उदाहरण हैं, जैसे कि मनुष्य, गाय, घोड़ा, बिल्ली, कुत्ता, कॉकरोच, और इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जिनमें हम देखते हैं कि उस जीव में केवल एक प्रकार का जनन अंग पाया जाता है। तो इस तरह से आप बहुत सारे उदाहरण अपने से भी दे सकते हैं। आइए अगला प्रकार देखते हैं।
जीवों में लैंगिकता के आधार पर दूसरा प्रकार है द्विलिंगी या उभयलिंगी जीव। द्वि मतलब होता है दो और उभय मतलब भी होता है दो, जिसे हम बाइसेक्सुअल और हर्माफ्रोडाइट के नाम से भी जानते हैं। जब कोई भी जीवधारी जब कोई भी जीवधारी उसके शरीर में दोनों ही प्रकार के जनन अंग पाए जाते हैं, नर जनन अंग भी पाया जाएगा और मादा जनन अंग भी पाया जाएगा, तो उसकी वजह से नर जनन अंग के द्वारा नर युग्मक का निर्माण किया जाएगा और मादा जनन अंग के द्वारा मादा युग्मक का निर्माण किया जाएगा। तो ऐसे जीव द्विलिंगी या उभयलिंगी कहलाते हैं। फिर समझिए, अर्थात कुछ जीव नर और मादा दोनों ही युग्मकों का निर्माण करते हैं एक ही शरीर में, तो ऐसे जीवों को द्विलिंगी या उभयलिंगी कहते हैं। उदाहरण के लिए केंचुआ, जोंक और फीताकृमि। आप देखते हैं कि इनका एक ही शरीर नर और मादा जनन अंग उसमें मौजूद होता है, जिसकी वजह से वे नर और मादा जन, जनन कोशिका अर्थात नर युग्मक और मादा युग्मक दोनों का ही निर्माण एक शरीर में करते हैं। आइए आगे चलते हैं। अब लैंगिकता के आधार पर पौधों में भी हम इस प्रकार की स्थिति देख सकते हैं। तो लैंगिकता के आधार पर पौधों में आ, कुछ प्रकार हैं, उनमें से पहला जो प्रकार है वो है एकलिंगी पुष्प। एक मतलब एक, केवल एक, और लिंगी मतलब होता है सेक्सुअल पार्ट। अर्थात कुछ ऐसे पुष्प होते हैं जिनमें एक ही जनन अंग पाया जाएगा। सामान्य रूप से अधिकतर हम लोग देखते हैं कि जो फ्लावर होता है उसमें मेल पार्ट और फीमेल पार्ट दोनों ही प्रेजेंट होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे पुष्प भी होते हैं जिनमें केवल या तो नर पार्ट ही पाया जाएगा अर्थात मेल पार्ट पाया जाएगा या फीमेल पार्ट पाया जाएगा। अर्थात ऐसे पुष्प जिनमें केवल नर जनन अंग अर्थात पुंकेसर या मादा जनन अंग अर्थात अंड पाए जाते हैं, उन्हें हम एकलिंगी पुष्प या unisexual flower कहते हैं। उदाहरण के लिए इसमें हम देखते हैं मक्के का जो पुष्प होता है, कद्दू, पपीता, इनका जो पुष्प होता है उसमें केवल एक ही जनन अंग एक पुष्प में पाया जाता है। तो इसमें आप डायग्राम की सहायता से भी देख सकते हैं, जो ये कद्दू का हम लोग ये फ्लावर देख रहे हैं, जो कुकुरबिटेसी जो फैमिली होती है उसमें ये स्थिति देखने को मिलती है। ये पुष्प, इस पुष्प में आप देखेंगे कि ये जो फ्लावर है उसमें ये स्टेमन अर्थात केवल मेल पार्ट है, तो इस प्रकार के फ्लावर को मेल फ्लावर कहेंगे। इसमें फीमेल पार्ट अर्थात कार्पल या अंडब अनुपस्थित है। दूसरा जो आ, कद्दू का जो फ्लावर है हम इसमें देख रहे हैं, ऐसा फ्लावर है जिसमें फीमेल पार्ट है। जो आप देख रहे हैं जो ये गोल गोल ये संरचना है ये ये अंडाशय से निर्मित है, तो अर्थात इसमें फीमेल पार्ट मौजूद है और इसमें मेल पार्ट एब्सेंट होता है।
तो इस तरह से अगर मेल फ्लावर हो उसको हम स्टेमिनेट भी कहते हैं, स्टेमिनेट। मेल फ्लावर को स्टेमिनेट कहते हैं। स्टेमिनेट शब्द आया है स्टेमन से। स्टेमन मतलब पराग, जो आ, जो पराग कोश जिसमें बनते हैं, अर्थात जो पुंकेसर होता है उसको स्टेमिन कहते हैं। तो स्टेमिनेट कहते हैं मेल फ्लावर को। उसी तरह से फीमेल फ्लावर को कार्पलेट कहते हैं। कार्पलेट किसके कहते हैं? फीमेल फ्लावर को। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। पौधों में लैंगिकता का जो दूसरा प्रकार है वो है द्विलिंगी पुष्प, जिसे हम बाइसेक्सुअल या हर्मो hermaphrodite flower भी कहते हैं। बाई मतलब दो या हर्मा मीन्स टू। तो इस तरह से ऐसा फ्लावर, अर्थात कुछ पुष्प ऐसे होते हैं जिनमें नर और मादा दोनों ही प्रकार के जनन अंग पाए जाते हैं, अर्थात पुंकेसर और स्त्री केसर। पुंकेसर नर जनन अंग है और स्त्री केसर मादा जनन अंग है। ऐसे पुष्प जिनमें नर और मादा दोनों ही प्रकार के जनन अंग पाए जाते हैं उन्हें हम द्विलिंगी पुष्प कहते हैं। इसके वजह से पुंकेसर, इसके वजह से जो नर जनन अंग होगा नर युग्मक बनाएगा और मादा जनन अंग मादा युग्मक बनाएगा। पुष्प का जो नर जनन अंग, जो नर जनन कोशिका या जो नर युग्मक होता है वो पुंक, जो वो परागकण के अंदर मौजूद होता है। उसी तरह से जो स्त्री केसर का जो मादा युग्मक होगा वो अंडाशय के अंदर भ्रूणकोश होगा और उस भ्रूणकोश के अंदर एक अंडकोशिका के रूप में स्थित होता है। तो इसके कुछ उदाहरण हैं, एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप याद कर लीजिए कि इस तरह से प्रश्न भी पूछा जाता है कि द्विलिंगी पुष्प किसे कहते हैं, उसके कुछ उदाहरण दीजिए। तो अक्सर ये पूछा जाता है कि द्विलिंगी पुष्प किसे कहते हैं और उसके पांच उदाहरण दीजिए। तो आप इसमें से याद कर सकते हैं। नंबर पहला मटर है जिसे हम पाइसम सेटाइवम कहते हैं, सरसों ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस, गुड़ल हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस, मूली रेफनस सेटाइवस, आलू सोलेम, सोलेनम ट्यूबरोसम। ये पांच द्विलिंगी पुष्प हैं और उनका जो ये ब्रैकेट में है ये इनका साइंटिफिक नेम है। तो आगे बढ़ते हैं हम इस टॉपिक में अब। हाँ, इसी टॉपिक में आप द्विलिंगी पुष्प में देख सकते हैं। इस द्विलिंगी पुष्प में हम डायग्राम की सहायता से भी देख रहे हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि डायग्राम की सहायता से इसमें मेल और फीमेल पार्ट, ये द्विलिंगी पुष्प है। इसमें जो ये स्टेमन है, स्टेमन में एक एंथर जो ऊपर ये उभरी हुई संरचना होती है और जो ये नीचे संरचना है लंबी डंडे जैसी, इसे हम फिलामेंट कहते हैं। उसी तरह से जो ये मध्य का जो पार्ट होता है, तो ये वाला पार्ट होता है, इसे हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं कार्पल या पिस्टिल इसको कहते हैं या स्त्री केसर इसको कहते हैं। उसमें ये नीचे उभरी हुई जो संरचना होती है, यहाँ पर अंडाशय है और ये जो छोटी छोटी संरचना आपको दिख रही है ये ओव्यूल है या इसे हम बीजांड कहते हैं। इसके बारे में अगले अध्याय में हम विस्तार पूर्वक पढ़ने वाले हैं। तो आइए अब पुष्पों में लैंगिकता का अगला प्रकार देखते हैं।
पुष्पों में लैंगिकता का जो अगला प्रकार है वो है एक लिंगाश्रयी या विषम थैलसी पादप, या जिसे हम dioecious plant या heterothallic plant कहते हैं। एक लिंगाश्रयी, जैसे कि नाम से आ रहा है, एक मतलब सिंगल, लिंगाश्रयी आश्रय मतलब अपने में स्थान देना, अर्थात ऐसे पौधे ऐसे पौधे जो एक लिंगाश्रयी होते हैं, अर्थात ऐसे पौधे जो केवल एक लिंग को अपने शरीर में आश्रय देते हैं, उसे हम एक लिंगाश्रयी या विषम थैलसी पादप कहते हैं। अर्थात कुछ ऐसे पादप होते हैं, कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनमें एक ही प्रकार का पुष्प पाया जाता है, अर्थात या तो वो पाया जाएगा मेल फ्लावर या पाया जाएगा फीमेल फ्लावर। ध्यान से सुनिएगा, और ऐसा पौधा ऐसा पौधा जिसमें या तो नर पुष्प पाया जाएगा, क्या केवल नर पुष्प होगा या केवल क्या होगा, मादा पुष्प होगा, दोनों पुष्प नहीं होंगे। नर पुष्प एक पौधे में होगा और दूसरे पौधे में मादा पुष्प होगा। इस प्रकार का जो पौधा होगा उसे हम विषम थैलसी या एक लिंगाश्रयी कहते हैं। तो ये विषम थैलसी खास करके इस तरह की स्थितियां देखने को मिलती हैं फंजाई में। जब आप कवक आपने ग्यारह में पढ़ा होगा तो उसमें आपने पढ़ा कि कवक में दो प्रकार के इसमें कवक तंतु पाए जाते हैं, एक जिसे हम प्लस कहते हैं, दूसरा जिसे माइनस कहते हैं। अर्थात ये मेल प्लांट और फीमेल प्लांट की तरह हैं, जो कि आपस में साथ आएंगे तो उनसे भी लैंगिक जनन होता है। तो उदाहरण हम लोग देखते हैं एक लिंगाश्रयी या dioecious plant का, पपीता, खजूर और साइकस। इसके अलावा भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, तो आइए इनका डायग्राम की सहायता से अध्ययन करते हैं। पपीते में आप देखेंगे कि एक पपीते का पौधा है जिसमें ये फीमेल फ्लावर लगा हुआ है और दूसरा ये पपीते का पौधा है जिसमें ये मेल फ्लावर लगा है। इसमें मेल फ्लावर है और इसमें फीमेल फ्लावर है। तो फीमेल फ्लावर में पराग परागण क्रिया के द्वारा और उसके पश्चात निषेचन के द्वारा फल का निर्माण होता है। ये फल का निर्माण हो रहा है, जबकि मेल फ्लावर में किसी भी प्रकार का कोई फल नहीं बनता है। तो पपीते में हम देखते हैं कि एक पौधे में या तो नर पुष्प होगा या मादा पुष्प होगा। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं। पौधों में लैंगिकता का जो चौथा प्रकार है उसे हम उभयलिंगाश्रयी या समथैलसी पादप कहते हैं या मोनोशियस और homothallic plant कहते हैं। अर्थात उभय का मतलब होता है दोनों, अर्थात ऐसे पौधे ऐसे पौधे जो दोनों ही लिंगों को आश्रय दें, ऐसे पौधे जो दोनों ही लिंगों को आश्रय दें, अर्थात ऐसा पौधा जिसमें नर जनन अंग भी पाया जाएगा और मादा जनन अंग भी पाया जाएगा। एक ऐसा पौधा जिसमें अर्थात इन पौधों में नर और मादा दोनों ही प्रकार के जनन अंग एक पौधे में स्थित होते हैं। इस प्रकार का जो पौधा होता है उसे हम मोनोशियस या उभयलिंगाश्रयी या समथैलसी पादप कहते हैं।
उदाहरण के लिए मक्का, कुकुरबिटेसी, इस कुल के जो जैसे कुकुरबिटेसी जो कुल है उसमें लौकी, कद्दू, करेला, ये जो पौधे होते हैं ये पौधे monoecious plant कहलाते हैं। एक डायग्राम की सहायता से इसको समझते हैं। आप देखेंगे जो ये मक्का है, मक्का इसको हम monoecious plant क्यों कहते हैं? monoecious plant, monoecious plant या उभयलिंगाश्रयी पादप। monoecious plant इसलिए कहते हैं, इसमें आप देखेंगे कि एक ही पौधे में नर और मादा दोनों ही प्रकार के पुष्प पाए जाएंगे। जो ये संरचना आप देख रहे हैं जिसको हम टेसल कह रहे हैं, उसमें पोलन बनते हैं, पोलन मतलब परागकण इसमें बनते हैं। और जो दूसरी संरचना होती है वो जिसमें फल बनता है, जिसको हम जो ईयर कह रहे हैं, इसमें फल बनता है। ठीक है, तो ये वाली संरचना, ये मेल, ये मेल फ्लावर होता है और ये होता है फीमेल फ्लावर। अर्थात एक पौधा इसमें नर और मादा दोनों ही प्रकार के पुष्प पाए जाते हैं एक शरीर में। अर्थात जब एक पौधे में मेल फ्लावर भी पाया जाएगा और फीमेल फ्लावर भी पाया जाएगा, इस प्रकार के पौधे को monoecious plant या उभयलिंगाश्रयी पादप कहते हैं। इसी तरह से आप कद्दू में भी देखेंगे, कद्दू में भी आपको देखने को मिलेगा नर पुष्प अलग होगा और मादा पुष्प अलग होगा, लेकिन वो दोनों ही पुष्प एक पौधे में स्थित होंगे। अभी तक हमने जो चीज़ें पढ़ी हैं प्लांट में जो सेक्सुअलिटी है या पौधों में जो लैंगिकता है उसके आधार पर पौधों के जो प्रकार पढ़े उसको हम डायग्राम की सहायता से समझते हैं। नंबर पहला है plant with hermaphrodite flower. Hermaphrodite का मतलब अभी अभी हमने पढ़ा, एक ऐसा पौधा, एक ऐसा पौधा जिसमें जो पुष्प है उसमें दोनों ही प्रकार के लैंगिक अंग मौजूद हैं, अर्थात द्विलिंगी पुष्प जिसे हम hermaphrodite flower कहते हैं। जो इस तरह से आप संरचना देख रहे हैं, ऐसी संरचना यह मेल को दर्शाती है। जैसे सिंबल होते हैं, आपने देखा होगा, जैसे ये प्लस मतलब जोड़ने का कार्य करते हैं, माइनस घटाने का काम करते हैं, ये मल्टीप्लाई का निशान है, ठीक है, ये निशान जो डिवीजन का है, जो डिवाइड करते हैं उसका निशान है। इसी तरह से बायोलॉजी में भी आप देखेंगे प्लांट्स के जो फ्लावर पार्ट्स हैं उसके आ, कुछ सिंबल के द्वारा उसको हम डिनोट करते हैं या दर्शाते हैं। तो इस तरह से जो ये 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 भाग होता है इसको हम नर से दिखाते हैं या मेल है, ये इसको फीमेल है। तो पहला जो हम देखते हैं hermaphrodite flower में क्या होते हैं कि ये फीमेल पार्ट भी मौजूद है यहाँ पर और दूसरा मेल पार्ट भी मौजूद है। अर्थात एक ऐसा पौधा, एक ऐसा पुष्प जिसमें मेल और फीमेल दोनों ही पार्ट पाए जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, हर्माफ्रोडाइट कहते हैं। अब monoecious plant की स्थिति कैसी होगी? मैंने कहा monoecious plant एक पुष्प, एक पौधा है, ठीक है, एक पौधा है, एक शाखा में यहाँ पर फीमेल फ्लावर लगा है और दूसरी शाखा में यहाँ पर मेल फ्लावर लगा है, अर्थात एक पौधे में मेल पुष्प भी है और फीमेल पुष्प भी, तो इसे हम क्या कहते हैं, monoecious plant कहते हैं। और तीसरा जो इसका प्रकार है वो है dioecious plant. Dioecious plant क्या है, एक जो पौधा है उसमें या तो मेल ही मेल फ्लावर होगा या फीमेल फीमेल फ्लावर होगा, अर्थात dioecious plant या एक लिंगाश्रयी पादप उसे कहते हैं जिनमें एक ही प्रकार का प्रजनन अंग वाला पुष्प पाया जाता है। इसमें देखिए, इसमें ये भी फीमेल फ्लावर है, ये भी फीमेल फ्लावर, अर्थात एक पौधे में चाहे कितने ही फ्लावर हो सबके सब एक ही लिंग के, अर्थात सबके सब फीमेल है। इसी तरह से इसमें दूसरा पौधा देखते हैं, एक पौधा, एक पुष्प अगर मेल है तो दूसरा पुष्प इसमें मेल है। तो इस तरह से dioecious plant में केवल एक प्रजनन अंग युक्त फ्लावर पाया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एक और डायग्राम की सहायता से आप समझिए। मेल, इसको हम कहते हैं मेल प्लांट। इसको मेल प्लांट क्यों कहते हैं? अगर जो ये ब्लू कलर का है इसको आप मेल पार्ट से आ, समझ समझने का प्रयास करेंगे, अर्थात इसको पुंकेसर मानिए आप। जो ब्लू कलर का जो दिखाई दे रहा फ्लावर, ये पुंकेसर इसमें है, और इसमें ये जो पिंक कलर का है इसमें क्या है, इसमें स्त्री केसर है, अर्थात इसमें कार्पल है, इसमें कार्पल मौजूद है, ठीक है। तो ये ये मेल फ्लावर है और ये फीमेल फ्लावर है। तो ऐसे पौधे जिनमें एक ही प्रकार का प्रजनन अंग पाया जाता है उसे हम डायोशियस कहते हैं या एक लिंगाश्रयी कहते हैं। दूसरा, इसमें आप देखेंगे मेल फ्लावर, मेल पार्ट भी पाया जा रहा है और फीमेल पार्ट दोनों ही उपस्थित हैं। इस प्रकार का फ्लावर क्या कहलाएगा, बाइसेक्सुअल या हर्माफ्रोडाइट। तीसरा है मोनोशियस। मोनोशियस में एक पौधा है, एक पौधा है, एक फ्लावर मेल है और दूसरा फ्लावर फीमेल है, अर्थात दोनों ही अलग अलग प्रकार के जो फ्लावर है मेल और फीमेल एक ही पौधे में पाए जाते हैं। तो ऐसे पौधे को हम क्या कहेंगे, monoecious plant कहेंगे। सम, आशा करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा। तो आइए आगे चलते हैं। अब इसको आपकी अपनी क्लास की जो एनसीईआरटी की बुक है उसके पेज नंबर बारह में आप इस डायग्राम को देख सकते हैं। इसमें दिया हुआ है नंबर पहला केंचुआ। केंचुआ जिसे हम द्विलिंग, एक प्रकार का ये द्विलिंगी जीव होता है केंचुआ, जिसमें यहाँ पे आप देखिए वृषण कोश भी मौजूद है और इसमें अंडाशय भी, अर्थात दोनों ही जनन अंग एक ही एनिमल में, एक ही प्राणी में पाए जाते हैं। दूसरा इसमें हम लोग देखते हैं कॉकरोच में। कॉकरोच जो हमने एग्जाम्पल पढ़ा था, कॉकरोच हमने पढ़ा कि एक ऐसा जीव जो कि यूनिसेक्सुअल कहलाता है, अर्थात एक लिंगाश्रयी, एक एक लिंग वाला है, एक लिंगी जीव है। इसमें ये नर जनन अंग इसमें पाया जाएगा और दूसरा इसमें मादा जनन अंग पाया जाएगा। इसमें देखेंगे नर, नर में, नर में आप इसमें देखेंगे इसमें देखिए आप, इसमें वृषण पाया जाता है, नर में नर में वृषण पाया जाएगा और इसी तरह से मादा में अंडाशय पाया जाएगा। और तीसरा यहाँ पर एक फ्ला एक फ्लावर दिया हुआ है, इसमें ये पुंकेसर भी है और अंडे पर, अर्थात ये द्विलिंगी या hermaphrodite flower हो गया। एक कारा, एक प्रकार का जो एक कारा है, अर्थात एक प्रकार का शैवाल है, उस शैवाल में भी आप देखेंगे ये फीमेल पार्ट भी इसमें मौजूद है और मेल पार्ट भी मौजूद है, अर्थात एक ही पौधे में एक संरचना है मेल के, दूसरी संरचना है फीमेल की। तो इस तरह की जो संरचना होती है इसे हम क्या कहते हैं, उभयलिंगाश्रयी या monoecious plant कहते हैं। उसी तरह से एक मार्केंशिया एक प्रकार का ब्रायोफाइटा है, उसमें भी क्या स्थिति है, एक जो ब्रायोफाइटा है वो भी एक लिंगाश्रयी ये कहलाएगा। इसमें ये फीमेल पार्ट है, एक उसके जो थैलस में एक प्लांट के पार्ट में, दूसरा जो प्लांट है उसमें मेल पार्ट है। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं इस डायग्राम के सहायता से भी। आइए हम आगे बढ़ते हैं। अण्डप्रजक जीव या Oviparous एनिमल्स किसे कहते हैं? सामान्य सी बात है, इसको आप समझ सकते हैं साधारण सी भाषा में कि वे जीव जो अंडे देते हैं, ठीक है, वे जीव जो अंडे देते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, अण्डप्रजक जीव या Oviparous एनिमल्स कहते हैं। लेकिन इतना ध्यान देना है कि अंडे दो तरह से दे सकते हैं जीव, एक तो निषेचित अंडा दिया जा सकता है और दूसरा अनिषेचित अंडा। तो इस तरह से आप परिभाषा इस तरह से आप बना सकते हैं कि वे जीव जो अंडे देते हैं, निषेचित अथवा अनिषेचित अंडा देते हैं, वे अण्डप्रजक जीव कहलाते हैं। तो अनिषेचित अंडे देने वाले जीव हैं मेढक, मछली आदि। इसी तरह से निषेचित अंडा देने वाले जीव हैं पक्षी और सरीसृप। इस डायग्राम में आप देखेंगे कि एक एग है, एग कुछ समय के बाद इनक्यूबेशन जो पीरियड होता है, अर्थात कुछ समय के जिसे हम निवेशन कहते हैं, आ, कुछ कुछ दिनों के पश्चात यह एग चूजे में परिवर्तित हो रहा है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि जो पक्षियों में होता है या सरीसृप में होता है वो निषेचित अंडे देते हैं और कुछ समय के बाद उनसे उनके बच्चे निकलते हैं। एक चीज़ और है, इसका एक ड्रॉबैक है, इसकी एक बहुत बड़ी एक कमी है कि जो अण्डप्रजक जीव होते हैं उनमें जो सर्वाइवल की जो टेंडेंसी होती है, उसमें जीवित रहने की जो जीवित रहने की जो प्रवृत्ति होती है वो काफ़ी कम हो जाती है ऐसे में, क्योंकि जो अंडा होता है बाहरी वातावरण में, माता के शरीर से बाहर है ये, इसकी वजह से ये जो शिकारी जीवों के द्वारा इन इसका शिकार होने का खतरा ज़्यादा रहता है। तो थोड़ा सा इसमें ये ड्रॉबैक है या बहुत बड़ी इसको कमी आप कह सकते हैं। आइए अगला प्रकार देखते हैं, सजीवप्रजक जीव या Viviparous एनिमल्स, अर्थात वे जीव जो सीधे अपने संतान पैदा करते हैं, सीधे सीधे अपने मादा के शरीर से सीधे सीधे जो शिशु के रूप में जो बच्चे जन्म लेते हैं या जो संतान जन्म लेते हैं उसे हम सजीवप्रजक या Viviparous एनिमल्स कहते हैं। अर्थात वे जीव जिनमें युग्मनज का विकास माता मादा के शरीर के अंदर होता है।
युग्मनज का अर्थात जो जाइगोट बनेगा वो माता के शरीर के अंदर बनेगा, अर्थात इनमें आंतरिक निषेचन होगा, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा। तो माता के शरीर के अंदर युग्मनज का विकास होगा और आगे चलकर ये भ्रूण बनाएगा और कुछ समय के बाद जैसे कि मनुष्य में कि नौ महीने भ्रूण का विकास माता के शरीर के अंदर गर्भाशय में होगा और विकास होने के पश्चात माता के शरीर से प्रसव के क्रिया के द्वारा शिशु बाहर निकलता है। अर्थात इसका संपूर्ण जो विकास होता है युग्मनज का भ्रूण में माता के शरीर के अंदर होता है। तो इस तरह के जीव सीधे अपने शिशु को जन्म देते हैं, उन्हें हम सजीवप्रजक, जरायुज या Viviparous एनिमल्स कहते हैं। उदाहरण के लिए जो सभी जो गर्भ धारण करने वाले समस्त जीव होते हैं, जैसे कि उसमें मनुष्य, बंदर, खरगोश आदि आते हैं, ये सब सजीवप्रजक जीव के उदाहरण हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला जो टॉपिक है वो है पौधों में सजीवप्रजकता। अब हमने अभी तक पढ़ा कि जीवों में जो एनिमल्स में आ, किस तरह से होता है, तो ऐसे हम लोग आगे पढ़ेंगे कि पौधों में सजीवप्रजकता क्या होती है। पौधे में जो निषेचन क्रिया होती है, निषेचन क्रिया होने के बाद कौन से भाग किस भाग में बदल जाते हैं, इसके अंतर्गत हम लोग ये चीजें पढ़ने वाले हैं। इसको एक बार देख लेते हैं। पौधों में जो युग्मनज का निर्माण होता है वो बीजांड के भ्रूणकोश में होता है। इसके विषय में डिटेल्स से हम लोग अगले अध्याय में पढ़ने वाले हैं। इतना आप लोग समझिए कि जो पौधे होते हैं उनमें जो मादा जनन अंग होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, स्त्री केसर कहते हैं, उसके तीन भाग होते हैं। इस तरह से आप देखते हैं कि जो स्त्री केसर होता है उसके तीन भाग होते हैं। पहला ये जो भाग होता है इसे हम वर्तिकाग्र कहते हैं, इस भाग को हम वर्तिका कहते हैं और इस भाग को अंडाशय कहते हैं। इसी के अंदर बीजांड होता है और उसके अंदर भ्रूणकोश होता है और उसके अंदर भ्रूणकोश के अंदर एक मादा युग्मक होता है। तो पौधों में जो युग्मनज बनेगा, युग्मनज बनेगा नर युग्मक के इस मादा युग्मक से जुड़ने से युग्मनज यहाँ पे बनेगा, युग्मनज बनेगा। तो जो युग्मनज होता है वो युग्मनज कहाँ बनेगा, उसका निर्माण होगा बीजांड के अंदर भ्रूणकोश में। तो भ्रूणकोश के अंदर जो युग्मनज बना, आगे चलकर ये युग्मनज समसूत्री विभाजन के द्वारा भ्रूण में बदल जाता है और भ्रूण में बदलने के पश्चात जो बीजांड होगा वो कहाँ किस में बदलेगा, अब वो बीज में परिवर्तित हो जाएगा। बीजांड क्योंकि अंदर है, अंडाशय बाहर है, तो अंडाशय आगे चलकर फल में बदलेगा। अंडाशय के अंदर बीजांड बीज में बदलेगा और अंडाशय की जो बाहरी भित्ति होती है वह फल भित्ति के रूप में बदल जाती है, जिसे हम पेरिकार्प कहते हैं। लेकिन और बाकी होता क्या है कि जो बाह्य दल है, दल है, पुंकेसर है, इनका निषेचन के पश्चात ज्यादा कुछ काम नहीं रह जाता और ये सूख कर गिर जाते हैं। तो इस तरह से ये आ, फलों में नहीं दिखाई देते हैं। लेकिन कुछ फल ऐसे होते हैं कि इनमें इनका कुछ भाग अवशेष बना रहता है, इनका भाग बना रहता है। जैसे बैगन, टमाटर और मिर्च में हम लोग देखते हैं कि जो बाह्य दल होते हैं उनका कुछ भाग इस संरचना के रूप में बना रहता है। जैसे इस तरह की जो संरचना होती है, आप अभी डायग्राम की सहायता से आगे देखेंगे क्या होता है। तो ये देखिए यहाँ पर जो ग्रीन कलर का है, ये ग्रीन, ये पुष्प की संरचना, ये पुष्प है, ये टमाटर का पुष्प है। आप देखेंगे कि फल बनने के बाद जो ये बाह्य दल है, फल बनने के बाद अभी भी मौजूद होता है। तो इस तरह की संरचना आपने अक्सर देखी होगी आ, मिर्च में और बैंगन में भी। तो आइए आगे बढ़ते हैं। इसमें आप अपनी एनसीईआरटी बुक में भी इस डायग्राम को देख सकते हैं। इसमें दिया हुआ है, जैसे एक मटर की फली है, उसमें जो बीजांड थे, बीजांड बीज में बदल जाते हैं। तो ये संरचना है बीज की, ये संरचना है बीज की संरचना। और जो ये जो बाहर वाली जो संरचना, ये वाली संरचना है, ये है फल भित्ति, जिसे हम पेरिकार्पी मतलब फल भित्ति, ये है फल भित्ति है। और जिसमें अंदर जो बीजांड थे वो बीजांड किसमें बदल गए हैं, बीज में बदल गए हैं। आप देखेंगे ये बीज है, बीज, और यहाँ पर इसके बाहर ये फल भित्ति। उसी तरह से यहाँ पर जो संरचना यहाँ पर अंदर है, ये बीजांड बीज में बदल रहा है और इसके बाहर ये संरचना क्या है, फल भित्ति। प्रत्येक डायग्राम में आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आज हमने पढ़ा बहुत सारे टॉपिक, जो कि इसमें हम लोगों ने पढ़ा कि जीवों में लैंगिकता के प्रकार और पौधों में लैंगिकता के प्रकार पढ़ा। और इसके साथ साथ हम लोगों ने ये भी पढ़ा, हम लोगों ने ये भी पढ़ा कि सजीवप्रजक क्या होते हैं, अण्डप्रजक क्या होते हैं, और हमने जाना कि किस तरह से पौधों के पुष्प में कौन सा भाग किस भाग में फल बनने के बाद बदल जाता है। और इससे आगे हम लोग अगले अध्याय में पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, और अगर आपने अभी तक भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.